दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah। लगातार एक न्यूज़पेपर है जि, जिसकी की कटिंग बच्चों के द्वारा भेजी जा रही है टेलीग्राम पर और अलग-अलग जगह पर, और बच्चे पूछ रहे हैं क्या सर ctet की जो एग्जाम का रिजल्ट है वो रद्द हो जाएगा या किसका रद्द होगा, क्या होगा, क्या मामला है। मैं आपको क्विकली बता देता हूं। ये इमेज तो आप देख ही पा रहे होंगे जो देख चुके हैं या नहीं भी देख चुके हैं। तो ctet से बीएड धारकों को बेदखल की मांग, हाईकोर्ट में याचिका दाखिल, ये बात यहाँ पर अपडेट है। ये मैं थोड़ा सा क्विकली आपको बताता हूँ, फिर इसका क्या माजरा है और क्या है वो सब मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर जो है यूपी से ये खबर आई है कि बीएड डिग्री धारकों की प्राथमिक स्कूल में नियुक्ति का विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद अब शिक्षक पात्रता परीक्षा से बीएड डिग्री को धारकों को बेदखल करने की मांग वाली एक याचिका हाईकोर्ट में दाखिल हुई है। याची की ओर से ये कहा गया है कि इस याचिका पर हाईकोर्ट के न्यायमूर्ति विकास बुधवार की जो है अदालत सुनवाई कर रही है। ठीक है, याची की अधिवक्ता ने दलील दी है कि बीएड डिग्री धारकों को प्राथमिक कक्षा में अध्यापन पर रोक लगाए जाने के बाद उन्हें राष्ट्रीय शिक्षा शिक्षक शिक्षा परिषद द्वारा आयोजित होने वाली पात्रता परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। जो बीएड डिग्री धारक 20 अगस्त को हुई परीक्षा में शामिल हुए हैं उनके परिणाम पर रोक लगा दिया जाए। उन्होंने राष्ट्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा में शामिल होने की योग्यता में भी संशोधन की मांग की है। राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद की ओर से पेश जो वकील है उन्होंने इस पर जो है सवाल खड़ा किया है, कहा है कि याची जो है व्यथित पक्षकार नहीं है। उन्हें स्पष्ट किया है कि एक बार चयन प्रक्रिया शुरू होने के बाद अगर यह पाया जाता है कि अभ्यर्थी के पास अपेक्षित योग्यता नहीं है तो उसका चयन नहीं किया जाएगा, लेकिन इस स्तर पर पात्रता परीक्षा और परिणाम से वंचित किया जाना उचित नहीं है, है ना। तो लंबी याचिका राजस्थान हाईकोर्ट द्वारा वर्ष 2021 में दिए गए निर्णय का हवाला देते हुए याचिका को निस्तारित करने की मांग भी की गई है। मामला पूरा यही है, आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने यह क्लियर बोल दिया है कि नहीं भैया बीएड वाले जो है प्राइमरी में नहीं अप्लाई कर सकते हैं, और वो तब हुआ जब ctet की एग्जाम तीन चार दिन बची थी, तो ऑब्वियसली ctet एग्जाम लेगा, क्योंकि जब फॉर्म भरा है तो एग्जाम लेगा। और उसके बाद ये बीच में कोर्ट आ गया, कोर्ट का फिर से यह मामला चला आया। तो यहाँ पर मैं आपको क्लियरली बता देना चाहता हूँ कि हम सब लोग ये बात जानते हैं कि ctet के का जो रिजल्ट है प्राइमरी लेवल का वो अब आगे किसी भी चीज़ों में मान्य नहीं होगा, है ना। लेकिन बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने एक होप के तहत ctet एग्जाम पेपर वन का दिया है, ये जानते हुए भी कि कल को अगर कोई बात होती है या कुछ उसके बीच में रास्ता निकलता है तो जब फॉर्म भरे हैं तो एग्जाम क्यों नहीं देंगे, यही सोच के सब लोगों ने एग्जाम दिया। लेकिन सबको ये बात पता है कि कहीं ना कहीं जब सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया है और एनसीटीई ने अपने वेबसाइट पे भी डाल दिया तो ऑब्वियसली जो प्राइमरी लेवल पे है उनको मौका नहीं मिलेगा। और ये अभी डिसाइड नहीं होगा। पहली बात तो ctet ये डिसाइड करने वाला अभी नहीं होता है। अब ctet हमेशा क्या बोलता है कि एनसीटीई के गाइडलाइन के अनुसार आप फॉर्म भरिए और एग्जाम दीजिए। तो एनसीटीई का गाइडलाइन जैसा था वैसा लोगों ने फॉर्म भरा था तभी, और उनका एग्जाम ctet लिया। और क्योंकि ctet ने एग्जाम लिया है तो ctet आपकी एलिजिबिलिटी डिसाइड करने वाला नहीं होता है। ctet आपको मार्कशीट देगा, अगर पास किए तो सर्टिफिकेट भी देगा। हाँ, सुप्रीम कोर्ट का जो वो रूल है वो नीचे मेंशन कर देगा। तो ये बेसिक चीज है। तो उनका रिजल्ट रुकना ना रुकना इससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ctet कोई आपको जॉब तो देगा नहीं।
कल को अगर यूपी में भर्ती आती है या दिल्ली में आती है या कहीं पे आती है, अब उनका है कि वो उस सर्टिफिकेट को सर्टिफिकेट मांगे कि बस एक कागज का टुकड़ा माने। तो यहाँ पर जो रद्द की जाने वाली बात है, ये इसका कोई तुक नहीं बनता है। अब अगर यहाँ पर उनका रिजल्ट रद्द भी कर दिया जाता है इस मामले में आगे बढ़ते हुए, तो भी उसका कोई तुक नहीं है। और क्या इसकी वजह से पूरा रद्द होगा? तो देखिए, अब मुझे यहाँ पर पर्सनली ऐसा नहीं लगता है कि इसमें कोई परिवर्तन होगा, क्योंकि 25 से 30 सितंबर के बीच में लगभग आपका रिजल्ट आना है और ctet अपना रिजल्ट घोषित कर देगा। ctet को उस चक्कर से मतलब ही नहीं है कि ये कहाँ पर मान्य होगा नहीं होगा, कितने नंबर पे मान्य होगा। कई जगह पे ctet सर्टिफिकेट नहीं भी देता है, तभी भी बिहार में आप देख लीजिए, फिर भी वो मार्कशीट के बेसिस पर सिलेक्शन हो जाता है। एस सी एस टी का 75 नंबर पे, जनरल महिला का 82 नंबर पे, ctet सर्टिफिकेट दिया ही नहीं है। तो ctet के सर्टिफिकेट को मानना नहीं मानना बात की बात है, लेकिन यहाँ पर कोई भी, जहां तक मेरी समझ है, तो इस प्रकार से किसी भी प्रकार के रिजल्ट को रुकने की बात नहीं है। और यहाँ पर आगे ये अपडेट है अभी की, और यहाँ पर 6 सितंबर को होगी मामले की सुनवाई और 20 अगस्त को परीक्षा हुई थी। अब 6 सितंबर को क्या बात होता है वो तो हम लोग उस समय पर देखेंगे, लेकिन इस मामले में जहां तक मेरा तर्क लग रहा है कि रिजल्ट तो आने से कोई मतलब है नहीं, ऑलरेडी अगर वो नहीं मान्य होगा आगे किसी भी भर्ती में तो नहीं होगा। तो बाकी 6 सितंबर को जो भी होगा हम आपको बताएंगे, लेकिन फिलहाल के लिए यही है। और ये मांग की गई है कि उनके रिजल्ट पर रोक लगा दिया जाए जो बीएड कैंडिडेट है प्राइमरी लेवल पर, तो ctet के स्तर पर। तो बाकी जो भी अपडेट आएगा बताएंगे। फिलहाल के लिए यही सारी चीजें हैं और आप लोग आगे की तैयारी करते रहिए। और जो नियम है वो तो आगे पालन होगा ही, लेकिन अब इस बीच में जब फॉर्म भरा गया था तो एग्जाम होगा और रिजल्ट आएगा, मेरी समझ से यही है। आगे कोई भी अपडेट आएगा 6 सितंबर को या उसके बाद तो हम आपको जरूर बताएंगे। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।